आज ही से जीवन के हर पल का आनंद उठा लो। आज ही से मन की एक नई शांति पा लो। समय आ गया बदलने का, समय आ गया कुछ करने का। अब उठा लो आनंद प्रतिदिन के जीवन का।
आनंद लो प्रतिदिन के जीवन का में स्वागत है। हम हमारी आँखें खोल देने वाले महीने के अंतिम हफ्ते में प्रवेश कर रहे हैं। हम हमारी मनोदशा बदलने के द्वारा अपने जीवन का दृष्टिकोण बदलने के विषय देख रहे हैं। यदि आप उसकी ओर देखना नहीं चाहते हैं तो आप अपनी मनोदशा नहीं बदल सकते। मेरे मित्र जॉन मैक्सवेल मेरी मदद करने के लिए यहाँ एक बार फिर आए हैं। जॉन, ये अद्भुत है।
<laughs> जॉयस, मुझे यह महीना पसंद है। मुझे यहाँ बुलाने के लिए बहुत धन्यवाद। मुझे आपकी सेवकाई पसंद है और आपके दर्शकों ने लिया होगा। मेरा मतलब इस अंतिम हफ्ते में उन्होंने निश्चय ही कहा होगा कि ठीक है, मैं सच में उन्नति पा रहा हूँ, मैं बढ़ रहा हूँ। सच में तो मैं कल्पना कर रहा हूँ कि इस समय तक बहुत से लोग अपने जीवन में यह बदलाव देख रहे हैं जिसके विषय उन्होंने महीने के आरंभ में सोचा भी नहीं होगा। और फिर मैं सोचता हूं कि यह बदलाव लाने में उनकी मदद करने में आपके किए गए परिश्रम के कारण हुआ। दो तरह के अगुवे मैं देखता हूं। कई बार एक तरह के अगुवे होते जॉयस, जिनकी अपनी सेवकाई होती है, वे सामान्यतः कहते हैं मेरी सेवकाई के समान, मेरी सेवकाई में आइए, मेरी सेवकाई में कुर्सियां भर दे। और फिर आपके समान अगुवे होते हैं, क्योंकि मैंने आपको इस कार्यक्रम में देखा है कि लोग गवाही देते हैं कि उनका जीवन परमेश्वर ने कैसे बदला, और मैंने आपके जीवन में आनंद देखा। आपकी सेवकाई में आनंद इतना ही नहीं कि परमेश्वर आपके जीवन में क्या कर रहे हैं, परंतु यह कि परमेश्वर आपकी सेवकाई के द्वारा लोगों में क्या कर रहे हैं जो आपके दर्शक हैं। इसलिए मैं बहुत उत्साहित हूं, क्योंकि मैं सोचता हूं कि यह कई लोगों के लिए जीवन बदल देने वाला महीना होगा। वे आज से एक साल या पांच साल के बाद पीछे मुड़कर देखेंगे और कहेंगे, जॉयस के साथ अगस्त महीना बिताने के लिए मैं खुश हूं, और उसने सच में मुझे तीस दिनों के लिए समर्पण दिया कि मैं अपनी मनोदशा बदल दूं।
हाँ, धन्यवाद जॉन, मुझे उभारने के लिए और उत्साहित करने के लिए।
हाँ,
मुझे लोगों की मदद करना पसंद है। मैंने अपने जीवन में कई वर्ष कठिनाई में गुजारे हैं और अब मैं बहुत खुश हूँ, संतुष्ट हूँ, तृप्त हूँ और मेरी मनोदशा के साथ व्यवहार करने के लिए मेरे पास सब कुछ था। परमेश्वर हमारी मदद के लिए हमारे साथ है, परंतु हमें उसे करने देना चाहिए।
बिल्कुल सही,
प्रभु सकारात्मक है, उसके पास अच्छी मनोदशा है और परमेश्वर की इच्छा अगर आप चाहते हैं तो हमें परमेश्वर के साथ सहमत होना चाहिए।
बिल्कुल सही। आप जानते हैं कि जब आपकी मनोदशा बदल जाती है तो फिर सच में आपका जीवन और सेवकाई बदलती है। और मैंने यह पाया है कि जब हम पाते हैं कि हमारे साथ कुछ सच में अच्छा होता है तो हम उसे दूसरे को देना चाहते हैं।
बिल्कुल सही कहा।
यह मानो ऐसा है, हाँ मैं सच में उसे दूसरों को बांटूं। मैं वहां पर था, मैं जानता हूं कि क्या कह रहे हैं। एक बात है जॉयस, जब आप अपने लोगों के साथ बातें करती है, उनके साथ काम करती है, जिन बातों में से वे होकर जा रहे हैं, आप बड़ी ईमानदारी से कह सकते हैं मैं वहां पर थी। मैं जानती हूं असंतुष्ट होना क्या है, मैं जानती हूं कि बहाने बनाना क्या है, मैं जानती हूं कि जिम्मेदारी न लेना, दूसरों पर दोष थोपना क्या है। मैं वहां पर थी।
मैंने हर समय पाया कि मुझे सबसे बड़ी मदद उन लोगों से मिलती है जो उसमें से होकर गए हैं, परंतु अब वे वहाँ नहीं है।
ठीक।
परमेश्वर ने अपने अनुग्रह के द्वारा, अपने समर्पण के द्वारा उन्हें ऊंचाई पर ले गया। यदि मानो परमेश्वर से जॉयस और जॉन मैक्सवेल के लिए कर सकता है तो परमेश्वर मेरे लिए भी कर सकता।
सही, वो किसी का पक्षपात नहीं करता।
मैं सोचता हूं कि यह बड़ा प्रोत्साहन है, इसीलिए इस कार्यक्रम में पूरा महीना उन्होंने गवाहियाँ देखी हैं, उन्होंने आपकी शिक्षा सुनी है, वे हमारे साथ रहे हैं, और मैं सोचता हूं कि वे अब तक सहमत हो गए होंगे कि उनकी मनोदशा चुनाव है, वे चुनाव कर सकते हैं और अपना जीवन उत्तम बना सकते हैं।
जानते हैं जॉन, मेरे जीवन में एक बुरी मनोदशा थी, उसके विषय आज हम बात करने वाले हैं। मेरे पास बलवा करने वाली मनोदशा थी।
हम्म हम्म।
आ, फिर जैसे मैंने परमेश्वर के साथ मेरा संबंध निरंतर जारी रखा तो मैंने जाना कि परमेश्वर की आज्ञा मानना महत्वपूर्ण है। मुझे उसके साथ कोई समस्या नहीं हुई, मतलब हाँ, परमेश्वर की आज्ञा मानने में मुझे समस्या थी, परंतु परमेश्वर की आज्ञा मानने में मुझे मनोदशा की समस्या नहीं हुई। मैं परमेश्वर की आज्ञा मानने में आज्ञाकारी होने के विषय सीखना चाहती थी, परंतु मैं लोगों के अधीन नहीं होना चाहती थी, क्योंकि मेरे भूतकाल में लोगों ने मुझे चोट पहुंचाई थी और मैं महसूस करती थी कि लोग मेरा लाभ उठाना चाहते हैं।
ओ हाँ, निश्चय ही। हाँ हाँ,
मेरे जीवन में बहुत घमंड भी था, इसलिए मैं सोचती थी कि कोई नहीं जानता कि क्या किया जाए, तो फिर वे मुझे क्या करना चाहिए बताने की कोशिश क्यों कर रहे हैं।
निश्चय ही।
इसलिए हमें केवल परमेश्वर के प्रति आज्ञाकारी मनोदशा ही नहीं बनानी है, क्योंकि Yesu ने कहा यदि मुझसे प्रेम है तो मेरी आज्ञा भी मानोगी। परंतु साथ में हमें यह भी जाना है कि परमेश्वर हमसे अपेक्षा करते हैं कि हमें इस पृथ्वी पर किसी के अधिकार में रहना है।
ओ बिल्कुल सही।
वॉचमैन नी ने कहा, मैंने उनकी बहुत सी किताबें पढ़ी हैं और जो उन्होंने लिखा है उसकी मैं सराहना करती हूँ। उन्होंने कहा है कि हर व्यक्ति जब कमरे में आता है तो उसका पहला काम ये है कि उस कमरे में कौन अधिकार के अधीन है और उस अधिकार की अधीनता में आने का निर्णय ले, ये जान ले। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में?
मैं सोचता हूँ कि अधिकार सीधा और आड़ा है।
हाँ,
मैं उन लोगों तक दौड़ कर गया जो कि सामान्यतः परमेश्वर के आत्मिक लोग हैं। मैं परमेश्वर की आज्ञा मानता हूँ, परंतु फिर मैं अपने आप में ही काम करता हूँ। मैं यह नहीं सोचता कि संभव है। आइए मैं इसे ऐसे कहूँ, मेरे आत्मिक चलने में मैंने यह पाया कि परमेश्वर के अधीन होना आसान है क्योंकि वह परमेश्वर है।
सच कहा।
हेलो। परंतु उस व्यक्ति के अधीन होना जिसकी कीमत मैं उतनी नहीं करता जितना मुझे करना चाहिए, यह अलग बात है। उसने मुझे एक दिन स्पर्श कर लिया जॉयस, कि जब मैं दूसरे व्यक्ति की अधीनता में नहीं आता हूँ तो मैं उनकी कीमत नहीं करता। यह सीख परमेश्वर ने मुझे सच में जीवन बदलने में मदद की। और जब मैंने यह सीख सीख ली, तब से लेकर मुझे किसी भी अधिकारी की अधीनता में आने में कोई समस्या नहीं हुई। जैसे वॉचमैन नी ने कहा है, कमरे में जो अधीनता में उसका अनुकरण करें। परमेश्वर ने मुझे यह सिखाया।
परमेश्वर की कीमत करना मेरे लिए आसान था, परंतु लोगों की कीमत करना कठिन था। उस दिन जब मैंने यह पाया कि परमेश्वर कैसे हर एक की कीमत करता है।
आपने सच कहा।
अब जॉयस, उदाहरण के लिए हम अपना उपयोग करते हैं। यदि शो खत्म हो जाने के बाद आपकी संस्था से ऐसा कोई व्यक्ति आता है जिसका मूल्य आपके लिए बहुत है, आप ये कहते हैं, जॉन, मैं चाहती हूँ कि आप इन व्यक्ति से मिले, मैं चाहती हूँ कि आपको बताऊँ कि हमारे लिए क्या करते हैं, ग्यारह वर्षों से हमारे लिए काम कर रहे हैं, आप उसके विषय में अच्छी बातें बताती है। सबसे पहले, हालाँकि मैं उन्हें नहीं जानता हूँ और उनसे मैं पहली बार मुलाकात कर रहा हूँ, फिर भी मैं उनकी कीमत करूँगा। इसलिए नहीं कि मैं उसकी कीमत करता हूँ, परंतु मैं उसकी कीमत इसलिए करूँगा क्योंकि आप, आप उसकी कीमत करते हैं।
हाँ, अच्छी बात है।
इसलिए सच में उनके प्रति आपने मेरे अंदर आदर निर्माण किया क्योंकि आप उनकी कीमत करते हैं।
हम्म, हम्म।
एक दिन परमेश्वर ने मुझे दिखाया कि यदि मैं सच में उनकी कीमत करता हूँ तो सच में मैं उन लोगों की कीमत करूँगा जिनकी वह कीमत करता।
ये बहुत ही अच्छी बात है।
और मेरे लिए असंभव है कि मैं उसकी सही, उसकी सही कीमत करूँ और उनकी सही कीमत न करूँ। जिस क्षण मैंने यह समझ लिया कि जब मैं उनकी कीमत करता हूँ तो मैं उन लोगों की कीमत करूँगा जिनकी वह कीमत करता, मैंने लोगों को अलग प्रकाश में देखा। अब अचानक मैं उन लोगों की भी कीमत कर सकता हूँ जिन्हें मैं जानता भी नहीं हूँ, परंतु मैं उनकी कीमत कर सकता हूँ क्योंकि परमेश्वर ने की, और फिर अधीन हो सकता हूँ। मैं सोचता हूँ कि जब तक उस व्यक्ति की सही कीमत न करते तो उसके अधिकार में आना पूरी रीति से असंभव है। जिस दिन मैंने ये जाना कि परमेश्वर उनकी कीमत करते हैं, इसीलिए मुझे भी उनकी कीमत करनी है, इसके कारण मैं पहले से भी उत्तम रीति से अधीन हो गया।
देखिए, उस व्यक्ति की कीमत करने के लिए उस व्यक्ति के सिद्ध होने की जरूरत नहीं।
सही है, बिल्कुल ही नहीं।
मैं सोचती हूँ कि दूसरे लोगों के प्रति हमें अधीनता में आने में कठिनाई इसलिए आती है, सबसे पहले तो ये घमंड होता है, हम नहीं चाहते कि कोई हमें बताए कि क्या करना है। दूसरी बात, शायद हमने उन्हें गलतियाँ करते हुए देखा है, या शायद हम जानते हैं कि वे अपने सब दृष्टिकोण में या उनके सब चुनाव में सही नहीं है, परंतु सच तो यह है कि यदि वे उस अधिकार पर हैं तो हमें उनके प्रति अधीनता की मनोदशा रखनी है।
सही है, सही है,
अब आप उनके प्रति अधीनता में नहीं आ सकते जो आपको कुछ गलत करने के लिए कहते हैं या परमेश्वर के वचन के विरुद्ध करने के लिए कहते हैं, परंतु हमें अधीनता की मनोदशा के साथ रहना। जब हम वैसा करते हैं, यह हम पर से बड़ा दबाव उठा देता है।
निश्चय ही।
मैं हर समय कहती हूँ कि पूरे संसार में जाना कठिन काम है। मैं पूरे संसार में जाने की कोशिश में थी और जैसे मैंने परमेश्वर पर भरोसा करना शुरू किया, उसकी आज्ञाकारी हुई और जिनकी अधीनता में थी मैं उनकी आज्ञाकारी हुई।
<laughs>
ये विश्वास किया कि परमेश्वर कभी भी दूसरों को मेरा फायदा नहीं लेने देंगे और वो मेरे रक्षक हैं, तो मेरे लिए जीवन आसान हो गया।
हाँ, सही है। और फिर वह व्यक्ति जो कहता है कि मैं अपने अधिकारियों के अधीन नहीं रह सकता हूँ, वे तो सही नहीं करते हैं। वो सच में ये नहीं समझता है कि मैं भी बिल्कुल सही नहीं कर रहा हूँ, मैं भी सही नहीं करता हूँ।
हाँ।
दूसरे शब्दों में बहुत सी साधारण सी बातें हैं।
<laughs>
मैंने बहुत समय पहले जाना कि हम तो खुद खुद तक हमारे उद्देश्यों द्वारा पहुँचते हैं और दूसरों तक स्वभाव द्वारा पहुँचते हैं।
ठीक, बिल्कुल ठीक।
इसलिए मैं कहता हूँ कि मैं वह नहीं करना चाहता था, परंतु ठीक है, मैं ये कह रहा हूँ कि हमें ये लेन देन के सिद्धांत का उपयोग करना है और हमें उससे फेर कर वहाँ जाकर कहना है कि जानते हैं उनका व्यवहार शायद वैसा नहीं है जैसा मैं सोचता था, परंतु मैं जानता हूँ कि उनका उद्देश्य सही है। मैं सोचता हूँ कि जब तक कि उस व्यक्ति का उद्देश्य सही है, उसका उद्देश्य सही होता है, तो परमेश्वर का उद्देश्य उनके पास है, सही उद्देश्य है, तो मैं उनके अधीन हो सकता हूँ। आ, कई बार शायद उनकी क्रियाएँ ऐसी नहीं होगी जैसी कि होनी चाहिए, परंतु उनके हृदय के कारण मैं अधीनता में आ सकता हूँ। मैं विश्वास करता हूँ कि हमें बाहरी व्यवहार को अनदेखा करना है और हृदय की ओर देखना और कहना, मैं जानता हूँ कि उनके हृदय का उद्देश्य सही है।
मैंने बहुत समय पहले जाना कि हम स्वयं की ओर गुलाबी रंग के चश्मे से देखते हैं।
ओ बिल्कुल सही।
क्या आपने कभी ऐसा चश्मा पहना है जो गुलाबी हो और फिर सब कार कितनी सुंदर दिखाई देती है, सब कुछ कितना सुंदर दिखाई देता है।
<laughs> बिल्कुल चमकती है।
हम खुद की ओर गुलाबी रंग के चश्मे से देखते हैं, परंतु बाकी सब लोगों की ओर मैग्नीफाइंग ग्लास में देखते हैं। हमें ये जान लेना है कि हम सच में वैसा नहीं कर सकते हैं।
हाँ सही है,
बाइबल के बहुत से सिद्धांत यहाँ लागू होते हैं, जैसे कि जैसा आप चाहते हैं दूसरे आपके साथ करें, वैसे ही आप दूसरों के साथ करें।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही,
जब हम अधिकार के क्षेत्र में होते हैं, क्या चाहते हैं कि लोग आपके साथ आराम से रहें, आज्ञाकारी रहें और जो हम कहते हैं उसे अच्छी मनोदशा के साथ करें, या हम चाहते हैं कि कोई हर समय लड़ता रहे और बुरी मनोदशा रखे? निश्चय हम चाहते हैं कि लोग अच्छी मनोदशा रखें। किसी भी कंपनी कोई उन्नति चाहता है तो उनके पास वहाँ आज्ञाकारी मनोदशा होनी चाहिए, नहीं तो वे कभी भी अगले स्तर तक नहीं पहुँच सकेंगे, क्योंकि कोई यहाँ नीचे समस्या रखने वालों को पदोन्नति नहीं देना चाहता है।
बिल्कुल सही। समस्या को आप पदोन्नति नहीं देते, आप उसे बढ़ाते हैं, पूरी क्रिया को ऊपर उठाते हैं और फिर वह वापस वहाँ जाता है।
ऐसा करने पर समस्या को पदोन्नति दे रहे हैं।
यदि आप छोटी बात में विश्वास योग्य नहीं हैं तो आप बहुत सी बड़ी बातों के अधिकारी नहीं हो। और यदि आप आज्ञाकारी नहीं है, यदि मैं आज किसी दूसरे के अधीनता में नहीं आ सकता हूं, तो यह वो बात नहीं है कि कि मैं किसी दिन यदि अधिकार पा लूं तो मैं उसे कर सकूँगा क्योंकि मैं वहां पर पहुँचा हूँ। नहीं नहीं, वह हृदय की मनोदशा है। यह आत्मिक बात है जिसे मैं सोचता हूं कि इसे हमारे हृदय में स्थिर करना है। जिस दिन मैंने समझ लिया कि मेरे पाप और जीवन की सब बातों के बावजूद भी परमेश्वर मेरी कीमत करते हैं, यदि प्रभु मेरी मानवता के बावजूद मेरी कीमत करते हैं, तो फिर मैं दूसरों की मानवता के बावजूद उनकी कीमत कर सकता हूं। मैं सोचता हूं कि व्यक्ति जो दूसरों को क्षमा नहीं कर सकता है, वो सच में परमेश्वर ने उन्हें कैसे क्षमा किया, इस विषय में बहुत ही सीमित मनोवृत्ति रखता है। और जब मैं देखता हूं कि कोई व्यक्ति क्षमा नहीं कर सकता, वहां तक नहीं पहुँच सकता, मैंने हर समय पीछे मुड़कर देखा और जाना कि वे अपने जीवन में कभी भी नहीं समझते कि परमेश्वर ने उन्हें कैसे क्षमा किया है, और जब हम अयोग्य ही थे तब परमेश्वर हम तक पहुँचने योग्य था।
और सच में दूसरों के प्रति दया की मनोदशा रखना और लोगों को क्षमा करना तो आज्ञाकारिता का काम है।
यही है,
हम उसे करते हैं इसलिए नहीं कि हम ऐसा महसूस करते हैं, परंतु इसलिए परमेश्वर हमें करने के लिए कहते हैं।
नहीं ये भावना नहीं है, निर्णय है।
और इसी के विषय में हम कार्यक्रम के अगले भाग में बातें करेंगे।
आपने उसमें हमारी अगुवाई की है।
<laughs>
हम दया और क्षमा करने की मनोदशा रखने के विषय बातें करेंगे। हमारे साथ बने रहें, क्योंकि इस ब्रेक के बाद हम आप में से कई लोगों के लिए मुख्य कुंजी की बातें बताएँगे। खोज निकालें कि ये क्या है आगे।
अब उठा लो आनंद प्रतिदिन के जीवन का।
क्षमा न करने के समान कुछ और आपके जीवन को नुकसान और नीचे नहीं गिरा सकता है। जानते हैं, क्षमा न करना एक मनोदशा है, यह निर्णय है, महसूसीकरण नहीं। जॉन मैक्सवेल ने किताब लिखी है विनिंग विद पीपल, और वो निश्चय ही समझता है कि यदि उनके जीवन पर कड़वाहट राज करे तो कोई विजयी नहीं होता है।
हाँ, यह सत्य है। सच में विनिंग विद पीपल किताब में जॉयस मैंने ऊँचे मार्ग का सिद्धांत बताया है, जो सामान्यतः कहता है जैसे लोग हमारे साथ व्यवहार करते हैं उनके साथ उससे भी उत्तम व्यवहार करने से हम ऊँचे पहुँचते हैं। <laughs> यात्रा करने के लिए तीन मार्ग। नीचे रास्ता जिसका सामान्यतः अर्थ है कि लोग जैसे मुझसे व्यवहार करते हैं मैं उनसे भी बुरा व्यवहार करूँगा। बीच का रास्ता कहता है कि यदि तुम मुझसे अच्छा व्यवहार करोगे तो मैं अच्छा व्यवहार करूँगा, यदि तुम मुझसे बुरा व्यवहार करोगे तो बुरा व्यवहार करूँगा, और बिल्कुल वैसे ही करूँगा।
आपने बिल्कुल सही कहा।
परंतु ऊँचा मार्ग नहीं कहता, वह अनुग्रह का मार्ग है।
अच्छी बात है,
यह परिपक्व मार्ग है। यदि मैं यात्रा करके कहता हूँ आप मुझसे कैसे व्यवहार करते हैं उसके अनुसार मैं आपके साथ व्यवहार नहीं करूँगा। बहुत साल पहले मनोदशा के विषय में एक बुद्धिमान व्यक्ति ने मुझसे कहा, हमारे साथ क्या होता है वह नहीं, परंतु हमारे अंदर क्या होता है वह मायने रखता है।
सही कहा
मेरे साथ क्या हो रहा है उस पर मैं नियंत्रण नहीं कर सकता हूं, आप नहीं कर सकते। कई बार हमारा दिन बुरा जाता है, हमारे साथ बुरी घटना होती है और मैं उस पर नियंत्रण नहीं कर सकता, परंतु मेरे अंदर क्या हो रहा है उस पर मैं नियंत्रण कर सकता हूं। मैं सोचता हूं कि यही क्षमा है, मैं सोचता हूं कि यही दया है, मैं सोचता हूं कि यही ऊँचा रास्ता है।
जॉन। मैं सच में क्षमा के विषय बातें करने पर विश्वास करती हूँ कि हमें दया के विषय बातें करना, क्योंकि यदि आपके पास उनके लिए और उनकी गलतियों के लिए दया की मनोदशा नहीं है तो उन्हें क्षमा करना असंभव है।
हाँ।
आज सुबह मैं अपनी बाइबल टाइम में गलातियों छः पढ़ रही थी और मैं उस पर कुछ नोट्स लिख रही थी। वो शुरू में वचन एक में कहता है, हे भाइयों, यदि कोई मनुष्य किसी अपराध में पकड़ा जाए तो तुम जो आत्मिक हो, हम हमेशा सोचते हैं कि वो हम हैं, वो मैं हूं, वो आत्मिक व्यक्ति से बातें कर रहा है, वो मैं हूं।
हाँ।
तुम जो आत्मिक हो, जो कि पवित्र आत्मा के लिए जिम्मेदार हो, उसके नियंत्रण में हो, तुम उसे सही करो, उसका पुनः गठन करो और उसे वापस उस रास्ते पर लाओ, परंतु इसे किसी भी अधिकार के तहत ना करें और नम्रता से करें, खुद पर दृष्टि बनाए रखें, कहीं ऐसे न कि तुम्हारी भी परीक्षा हो। वो आगे कहता है कि हमें एक दूसरे का भार उठाना है और बोझ भरी नैतिक गलतियां उठानी है, लोगों की अलग अलग बातें उठानी है, उन्हें उठाना है और उनके प्रति दया की मनोदशा रखनी है और जानना है कि परमेश्वर के अनुग्रह के कारण मैं यहाँ तक आई हूँ। मैं कई वर्षों तक कठोर दिल वाली, नैतिकतावादी, मांग करने वाली थी और वो सामान्यतः इसलिए थी क्योंकि जब मैं बढ़ रही थी तब मेरे साथ ऐसा ही व्यवहार हुआ था।
सही है।
मुझे सच में बाकी कुछ मालूम नहीं था। और फिर जब मैंने परमेश्वर का वचन सीखना शुरू किया और देखा कि मेरी मनोदशा गलत थी, वो तो पहला कदम था, आपको जानना है कि गलत है, परंतु दूसरा कदम है कि आपको उसे बदलना है।
हम्म हम्म। बिल्कुल सही।
ये आसान नहीं होता है, कई बार आपको इसे थामे रहना पड़ता है।
हाँ, ये वचन तो भरा हुआ भाग है और आप तो जानते हैं। <laughs> मैं उसे कभी भी अपने घुटनों पर आए बिना नहीं पढ़ता हूं और कहता हूं परमेश्वर मुझे पश्चाताप करना है, क्योंकि हमारी मनोवृत्ति यह होती है कि जब मैं सोचता हूं कि मैंने आपसे कुछ उत्तम किया है या मैं कैसे दिखता या परखा जाता हूं, इसकी तुलना में बिना किसी कृपा से परखा जाता हूं, तो मनोवृत्ति यह होती है कि मैं ऐसी स्थिति पर आ जाऊं कि मैं आपसे उत्तम हूं।
हाँ।
और अब मैं आपको बताऊं कि आप क्या गलत कर रहे हैं, मुझे प्रचार करने दें, मुझे मुझे रेखा खींचने दें, मुझे तुलना करने दें। और वचन का वह भाग कहता है कि मसीह नहीं चाहता कि यह सब बातें हमारे जीवन में हो।
हाँ। <laughs>
वह नहीं चाहता है कि वह चाहता है कि वह सब कुछ समझने योग्य हो ताकि समय के अनुसार हम सब उस पार चले जाएं।
सही कहा।
मैं सोचता हूं कि हम जीवन की और छोटे-छोटे दृष्टिकोण से देखते हैं। हम सोचते हैं कि हमेशा दूसरे का पुनर्गठन करेंगे, उन तक पहुंचेंगे, सुधारेंगे। बिल्कुल सही।
सिखाएंगे।
इसके बजाय कि हम दूसरी ओर हो, वह वचन का बड़ा भाग है और मैं सोचता हूं कि यह मसीह के मन से भरा है कि वह चाहता है कि हमारा जीवन इसे ले ले, इससे भरा रहे। जानते हैं जॉयस, मनोदशा के विषय इस महीने जो कुछ हमने सिखाया है, सही सिखाया है, हम इस स्तर तक पहुंच सके हैं।
हाँ।
यह हमारे लिए असाध्य स्तर नहीं है। निश्चय ही हमें ऐसे ही नहीं दिया जाएगा और हम इसके किनारे पर ही नहीं रहेंगे, परंतु जो मनोदशा की शिक्षा आपने हमारे जीवन में रखी है उसका हम उपयोग करेंगे तो हम वहां तक पहुंच सकते हैं। वचन ऐसा नहीं है कि जहां तक हम नहीं पहुंच सकते वह हमसे बहुत ज्यादा दूर है। यदि हम उस तरह का जीवन जीने के लिए समर्पण करते हैं तो परमेश्वर हमें वह अनुग्रह और बल देगा।
और मेरा विश्वास है कि हम कर सकते हैं। मैं सोचती हूँ कि जब लोग गलतियां करते हैं तो उन्हें अलग रीति से प्रत्युत्तर देने के द्वारा हम शुरू कर सकते हैं।
बिल्कुल सही है,
जब कोई कुछ गलत करता है तो मनोदशा होनी चाहिए, परंतु परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा मैं यहाँ आती हूँ।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
उन्होंने गलती की है, परंतु मैंने बहुत सी गलतियाँ की हैं। फिर मैं दूसरी मनोदशा सोचती हूँ, हमें उससे पीछे छुड़ाना है। मैं सोचती हूँ कि जब लोग गलती करते हैं तो हमारी मनोदशा होती है कि उन्होंने इसे जानबूझकर किया है, जैसे तुमने वो जानबूझकर किया तो मेरे पीछे ही पड़ गए हैं।
हाँ, बिल्कुल सही।
और क्या आप जानते हैं, मैं नहीं सोचती कि बहुत से लोग हर सुबह इस योजना के साथ नहीं उठते हैं कि वे दिन भर कितना बुरा काम करेंगे।
नहीं, और, और वो लोग तो खुद को जल्दी पहचानते हैं, हम उसे दूर करना जानते हैं, हम उन्हें जानते हैं उन्हें कैसे दूर करें। परंतु बहुत से लोगों का हृदय का उद्देश्य सही होता है, परंतु उनका व्यवहार हर समय सही नहीं होता। सही मनोदशा मेरी मदद करती है कि मैं मेरे दिन और मेरे जीवन का सही आराम करूं। इसका अर्थ यह नहीं कि गलत बातें नहीं होगी, परंतु ये मेरी मदद करती है कि मैं आराम करूं। मैं सोचता हूं कि इस कार्यक्रम के द्वारा आपने दर्शकों को और मुझे एक बहुत ही अद्भुत भेंट दी है, और आपने कहा कि हमारे पास मसीह की मनोदशा हो सकती है और हम उस मनोदशा को अपने जीवन में भाग होने दे सकते हैं।
और यदि हम इसे करें तो कई वर्षों में वह मधुर हो जाएगा, केवल परमेश्वर के साथ के हमारे संबंधों में नहीं परंतु दूसरों के साथ में भी।
ये सही है जॉन, क्योंकि यदि आप कड़वाहट को अपने हृदय में आने दें, शायद हर एक जीवित व्यक्ति कड़वा होना चाहता है तो उसे कड़वा होने के लिए कोई ना कोई कारण जरूर मिलेगा।
ओ सही, बिल्कुल सही, सबके पास अपनी कहानी है।
और मैं मैं जानती हूँ कि बहुत से लोगों ने ये वाक्य सुना है, आपकी समस्या आपको कड़वा बना सकती है या उत्तम बना सकती है।
हम्म हम्म
बाइबल क्या कहती है उसे करने के लिए हमें रोज चुनाव करना पड़ता है। जैसे कुलुसियों में वो कहती है, दया पहन ले, दया पहन ले।
बिल्कुल सही।
इस विषय सोचे, आप दया कैसे पहन सकते हैं? जैसे हम स्वाभाविक रूप में कपड़े पहनते हैं वैसे ही आत्मिक रूप में कपड़े पहनते हैं। ऐसा नहीं होता कि मैं अपने कमरे में जाऊं और जैकेट मुझ पर आ पड़े, मुझे उसे रैक से निकाल कर पहनना पड़ता है।
<laughs> हम्म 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 हम्म
साथ ही जबकि हम मसीह कहलाते हैं तो दयालु मनोदशा या क्षमा करने वाली मनोदशा हम पर अपने आप ही नहीं आएगी।
हाँ,
हमें वो चुनना होगा और शायद प्रतिदिन हमें क्षमा करने की मनोदशा रखनी होगी और जल्दी से क्षमा करना होगा।
हर रोज। हाँ,
बाइबल कहती है कि हमें जल्दी क्षमा करना चाहिए और मैं हमेशा कहती हूँ, मैं जितनी जल्दी क्षमा करूं तो उतनी ही कम संभावनाएँ होती है कि बातें मेरे अंदर जाए और जड़ पकड़ ले।
वो हाँ, दुष्ट भीतर आता है और निश्चय ही सब तरह की परेशानी और समस्या लाता है।
सही कहा
मैं सोचता हूं कि फिर से यह निर्णय है जिसे हम पहले लेते हैं कि मैं दयालु और क्षमा करने वाला व्यक्ति हो जाऊँगा, मैं ऐसी मनोदशा रखूँगा। इसलिए जब यह मेरे साथ होता है, निर्णय तो पहले ही ले लिया गया है, हमें बस वह निर्णय बनाए रखना है।
जॉन, आप हमारे साथ पांच सोमवार रहे, इसलिए हम आपकी सराहना करते हैं और हम आशा करते हैं कि अगली बार भी आप आकर हमारे कार्यक्रम के साथ जुड़ेंगे।
मुझे ये पसंद आया
मैं जानती हूँ कि सब आपसे प्यार करते हैं और वे आपकी शिक्षा और बहुत सी अद्भुत किताबें पसंद करते हैं, इसलिए फिर से आपका धन्यवाद, आप हमारे साथ आए।
सच में। इसे एक साथ करना सच में आनंद की बात है।
आमीन।
मुझे पसंद है जॉयस, मुझे बुलाने के लिए धन्यवाद।
आपका भी।
अब उठा लो आनंद प्रतिदिन के जीवन का।